देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे bstc exam 2017 gk के 50 question के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न हमारा, लटकन आभूषण किस अंग का है? तो इसका उत्तर है कान। दूसरा प्रश्न है, द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में रचित घोसुंडी शिलालेख ब्राह्मी लिपि में यह किस स्थान पर है? तो इसका उत्तर है चित्तौड़गढ़। घोसुंडी शिलालेख है वो किस लिपि में? ब्राह्मी लिपि में। तीसरा प्रश्न है, पृथ्वीराज विजय के लेखक है? तो इसका उत्तर है जैनक। पृथ्वीराज विजय की रचना किसने की थी? जैनक ने की थी। चौथा प्रश्न है, थेवा कला प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर है प्रतापगढ़ की। किस जिले की प्रसिद्ध है? प्रतापगढ़ की। दोस्तों अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें और पास में स्थित बेल आइकन को दबाएं। पांचवा प्रश्न, अलगोजा है। अलगोजा एक वाद्य यंत्र है। छठा प्रश्न है, बागोली सराय पंचरंगी खनन क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर है लोहा अयस्क। सातवां प्रश्न है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ हुई? तो इसका उत्तर है कोलकाता। राजस्थान के तीन ऐसे प्रजामंडल है जिनकी स्थापना राजस्थान में न होकर बाहर हुई थी। उसमें एक तो बीकानेर हो गया, दूसरा भरतपुर जिसकी हरियाणा में हुई थी, और तीसरा सिरोही जिसकी मुंबई में स्थापना हुई थी। आठवां प्रश्न है, जाम्भोजी के उनतीस नियमों के पालनकर्ता कहलाए? तो इसका उत्तर है विश्नोई। बीस प्लस नौ मतलब उनतीस नियमों से ही इसका नाम है बिश्नोई रखा गया है। नौवां प्रश्न है, प्रथम राजपूत वंश है जिसने मुगल सम्राट अकबर से विवाह संबंध स्थापित किए? तो इसका उत्तर है कछवाहा वंश। कछवाहा वंश है, उन्होंने सर्वप्रथम मुगल सम्राट अकबर से विवाह संबंध स्थापित किए थे। दसवां प्रश्न है, तालाबों से निकाली गई नालियां क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है मोरी। मोरी तालाबों से निकाली गई नालियां होती है। ग्यारहवां प्रश्न है, सियंतल में रामस्नेही संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो इसका उत्तर है हरिरामदास जी। बारहवां प्रश्न है, कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ जिले और अन्य किस नाम से जाने जाते हैं? तो इसका उत्तर है हाड़ौती।
तेरहवां प्रश्न है, राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप कब अस्तित्व में आया? तो इसका उत्तर है एक नवंबर 1956 को। दोस्तों यह एकीकरण से संबंधित प्रश्न है और एकीकरण से संबंधित साठ प्रश्न मैंने पहले भी इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, जो कि ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा है, उसे आप वहां से देख सकते हैं। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, वैवाहिक समस्याओं को सुलझाने हेतु उदयपुर में महाराणा सज्जन सिंह की अध्यक्षता में कब देश हितैषणी सभा का गठन किया गया? तो इसका उत्तर है दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर को। दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर को देश हितैषणी सभा का गठन किया गया। पंद्रहवां प्रश्न है, कौन सा जलदुर्ग की श्रेणी में आता है? गागरोन दुर्ग। सोलहवां प्रश्न है, बी एन रेड के अनुसार राजपूताना का भूला हुआ नायक कौन था? तो इसका उत्तर है राव चंद्रसेन। राव चंद्रसेन है वो राजपूताना का भूला हुआ पिसरा राजा कहलाता है। सत्रहवां प्रश्न है, प्राचीन मारवाड़ मलानी क्षेत्रों का निवास स्थान रहा है? तो इसका उत्तर है जसोल। अठारहवां प्रश्न है, महाराणा प्रताप का अंतिम समय कहाँ बीता? तो इसका उत्तर है चावंड में। उन्नीसवां प्रश्न है, खरीता पत्र किसे भेजा जाता था? तो इसका उत्तर है एक रियासत के राजा द्वारा दूसरी रियासत के राजा को खरीता पत्र भेजा जाता था। बीसवां प्रश्न है, मंडोर जहां राज्य के पहले फुटवियर डिजाइन एवं डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट का शिलान्यास किया गया कहाँ स्थित है? तो जोधपुर जिले में स्थित है। इक्कीसवां प्रश्न है, सवाई जयसिंह ने कितने स्थानों पर वैधशालाओं का निर्माण करवाया था? तो इसका उत्तर है पांच स्थानों पर। बाईसवां प्रश्न है, राज प्रशस्ति किस स्थान पर अवस्थित है? तो राज प्रशस्ति है वो राजसमंद जिले की पाल पर, राजसमंद झील की पाल पर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, तेईसवां प्रश्न हमारा, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मिर्जा राजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य हुई संधि कहलाती है। तो इसका उत्तर है पुरंदर की संधि। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मिर्जा राजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य हुई थी। चौबीसवां प्रश्न है, कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक है। तो इसका उत्तर है लच्छीराम। पच्चीसवां प्रश्न है, बनी ठणी संबंधित है। तो इसका उत्तर है किशनगढ़ शैली ने। किशनगढ़ शैली से बनी ठणी चित्र संबंधित है, जिसका निर्माण मोरध्वज निहालचंद ने करवाया था। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, राज परिवारों के बच्चों को स्तनपान कराने वाली औरतों को क्या कहा जाता था? तो इसका उत्तर है धाय। सताईसवां प्रश्न है, शेखावाटी क्षेत्र में गिद्दड़ नृत्य किस त्योहार के अवसर पर होता है? तो इसका उत्तर है होली।
और अट्ठाईसवां प्रश्न है, देवगढ़ के महल निर्मित है, तो इसका उत्तर है सोमपुरा शैली में। किस शैली में निर्मित है देवगढ़ के महल? सोमपुरा शैली में। इसके बाद उनतीसवां प्रश्न है हमारा, राजस्थान उच्च न्यायालय में न्यायमूर्ति की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका उत्तर है राष्ट्रपति। तीसवां प्रश्न है, राजस्थान विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसका उत्तर है सुमित्रा सिंह। सुमित्रा सिंह है वो राजस्थान विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। इकतीसवां प्रश्न है, हरियाणवी नस्ल हेतु प्रसिद्ध मेला है, तो इसका उत्तर है जसवंत मेला। बत्तीसवां प्रश्न है, अंता गैस विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर है बारां में। अंता गैस विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? बारां में। तैतीसवां प्रश्न है, सुनहरी कोठी किस जिले में स्थित है? तो इसका उत्तर है टोंक। सुनहरी कोठी है वो टोंक जिले में स्थित है। चौंतीसवां प्रश्न है, मगरा चक्री अथवा बीकानेरी चोकला कहलाने वाली किसकी नस्ल है? तो इसका उत्तर है भेड़। भेड़ की नस्लें होती है मगरा, चक्री और बीकानेरी चोकला। नेक्स्ट प्रश्न है, एक ही आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका उत्तर है मोतीलाल तेजावत ने। छत्तीसवां प्रश्न है, यूनेस्को ने 2013 में राजस्थान के कितने दुर्गों को विश्व विरासत सूची में शामिल किया? तो इसका उत्तर है छह दुर्गों को यूनेस्को ने 2013 में विश्व विरासत सूची में शामिल किया था। सैंतीसवां प्रश्न है, विक्रम संवत के कौन से माह को छोटी तीज मनाई जाती है? तो इसका उत्तर है श्रावण शुक्ला तृतीया को। श्रावण शुक्ला तृतीया को छोटी तीज मनाई। अड़तीसवां प्रश्न है, सुनारगढ़ या सोनारगढ़ के नाम से प्रसिद्ध है जैसलमेर दुर्ग। जैसलमेर दुर्ग को सुनारगढ़ या सुनारगढ़ कहते हैं। उनचालीसवां प्रश्न है, भक्त शिरोमणि मीरा ने अपना अंतिम समय कहाँ व्यतीत किया? तो इसका उत्तर है द्वारिका में। द्वारिका में भक्त शिरोमणि मीराबाई ने अपना अंतिम समय व्यतीत किया था। चालीसवां प्रश्न है, टोटी नामक आभूषण पहना जाता है, तो इसका उत्तर है कान। कान में टोटी नामक आभूषण पहना जाता है। इकतालीसवां प्रश्न है हमारा, डाबड़ा कांड तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ, यह अवस्थित है डीडवाना नागौर में। बयालीसवां प्रश्न है, महाराणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर को पराजित किया था? तो इसका उत्तर है बयाना का युद्ध। तिरालीसवां प्रश्न है, दुर्गादास राठौड़ की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इसका उत्तर है उज्जैन में। उज्जैन में दुर्गादास राठौड़ की मृत्यु हुई थी। और चौवालीसवां प्रश्न है, शिशुपाल वध के रचयिता है, शिशुपाल वध के रचयिता कौन है? महाकवि माघ। पैंतालीसवां प्रश्न है, छियासठ झरोखों वाली पटवों की हवेली किस जिले में स्थित है? तो इसका उत्तर है जैसलमेर जिले में। छियालीसवां प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय जालोर का शासक कौन था? तो इसका उत्तर है कान्हड़देव। दोस्तों, आने वाले समय में मैं bstc एग्जाम के 2008 तक जितने भी क्वेश्चन या पेपर में आए थे वो सभी इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूंगा, जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सैंतालीसवां प्रश्न है, सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में मराठों को पराजित करने के लिए राजस्थान के शासकों की बैठक कहाँ हुई? तो इसका उत्तर है हुडा। हुडा सम्मेलन सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ था। अड़तालीसवां प्रश्न है, मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो इसका उत्तर है माणिक्यलाल वर्मा। माणिक्यलाल वर्मा मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष था। इसके बाद बात करते हैं उनचासवें प्रश्न की, मानगढ़ हत्याकांड कब घटित हुआ? तो इसका उत्तर है उन्नीस सौ तेरह ईस्वी को। मानगढ़ कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर है बांसवाड़ा में। पचासवां प्रश्न है, जंतर मंतर जयपुर को यूनेस्को ने किस वर्ष विश्व विरासत सूची में शामिल किया? तो इसका उत्तर है दो हज़ार दस में। दो हज़ार दस में जंतर मंतर जयपुर को यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया। दोस्तों धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आने वाले समय में मैं दो हज़ार पंद्रह का वीडियो जो bstc exam दो हज़ार पंद्रह के क्वेश्चन हुए थे वो भी अपलोड करूंगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।